नमस्कार, मैं Dr.Swati S.Mishra आज दोबारा अपने वीडियो के साथ आप सबके सामने उपस्थित हूँ। आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो पिछले वीडियोस का ही कंटिन्यूटी का है। हम लोगों ने पिछले वीडियो में desertification के कंसेप्ट को देखा था, उसमें हम लोगों ने आ, India का प्रेजेंट स्टेटस क्या है desertification में वो हम लोगों ने देखने का प्रयास किया था। साथ में किस क्या कारण है desertification के, what are the causes of desertification, marusthalikaran के कौन कौन से कारक हैं वो हम लोगों ने देखा था। और मैं आपको कही थी कि मैं तुरंत ही सेकंड पार्ट लेके आऊंगी जिसमें हम लोगों को ये देखना है कि India और World में क्या-क्या इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं ताकि हम इस जो प्रोसेस है, ये निगेटिव प्रोसेस है ना, तो इस निगेटिव प्रोसेस को हम कंट्रोल कर सके, इस इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम को हम एनी हाउ कंट्रोल कर पाए, इसमें क्या-क्या इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं वो अब हम लोग देखेंगे। तो फिलहाल आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। अभी तक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इन तीन प्रोसेस को करते रहिए और मुझसे कनेक्टेड होते रहिए। 5000 सब्सक्राइबर के लिए आप सभी को बहुत दिल से आभार है। बहुत धीमे बढ़ रहा है पर बढ़ तो रहा ही है, और कुछ मेरी भी लापरवाही कि मैं आपको कंटिन्यूस वीडियो नहीं प्रोवाइड कर रही हूँ, तो आई एक्सेप्ट माई फॉल्ट। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। आपने देखा marusthalikaran रोकने के उपाय, measures taken to curb desertification. marusthalikaran के विस्तार को रोकने के लिए पर्यावरणीय असंतुलन को कम करके, क्या जो इन्वायरमेंटल इम्बैलेंसेस है उसको कम करके पृथ्वी की गर्माहट में कमी को रोकना होगा। ठीक है, अ, इसके लिए क्योटो सम्मेलन, आप सभी अगर थोड़ा भी इन्वायरमेंटल इश्यूज को आप पढ़ते होंगे तो आपको क्योटो जो कॉन्फ्रेंस है वो अच्छे से याद होगा। 1997 का क्योटो सम्मेलन और मॉन्टिया, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1998 में, इन दोनों में ही स्पष्ट निर्देश दिया गया था। किस चीज से रिलेटेड? ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड। जो अर्थ का टेम्परेचर बहुत तेजी से बढ़ रहा था उस पर कंट्रोल करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मतलब क्योटो सम्मेलन और मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल दोनों ही अपने आप में इंपॉर्टेंट थे। और इन, इन दोनों में क्या बातें की गई थी कि जो सीएफसी गैस है ना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसको हम कहते हैं, सीएफसी सहित अनेक जितने भी विनाशकारी गैस हैं जो भी ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, जो भी गैसेस, उनके उपयोग को 2010 तक, ठीक है, क्या टारगेट दिया गया था, 2010 तक पूरी तरह से, पूरी तरह से प्रतिबंधित करने की बात कही गई थी। पूरा तो नहीं हो पाया। इस सहमति के कारण इन गैसों के उत्सर्जन में कमी तो आई, ठीक है, कुछ तो कंट्रोल हुआ ही, किंतु अपेक्षित स्तर तक सुधार नहीं हुआ।
साथ ही मरुस्थलीकरण रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय 1994 स्वीकार किया गया और समय-समय पर इसके पक्षकारों की बैठकें आयोजित होती हैं, जिसमें स्थिति का आकलन कर नई रणनीतियां बनाई जाती हैं। अब क्या है, क्या मैं पढ़ा रही हूँ? मैं पढ़ा रही हूँ कि मेजर्स क्या लिए गए, क्या स्टेप उठाए गए Desertification को कम करने के लिए, मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया को रोकने के लिए या उसके गति को कम करने के लिए क्या-क्या स्टेप उठाए गए। तो हम क्योटो सम्मेलन और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के दौर से ही देखना शुरू करेंगे, क्योंकि Desertification का एक सबसे बड़ा रिस्पॉन्सिबल फैक्टर जो था वो क्लाइमेट चेंज भी था, मैंने बताया था। तो क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के लिए इन दोनों ही कॉन्फ्रेंसेस में सीएफसी गैस पे नियंत्रण लगाने की बात की गई थी कि जो भी देश क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उत्सर्जन कर रहे हैं वो अपने इस उत्सर्जन को, इस इमिशन को कम करें, और इसके लिए बहुत सारी रणनीतियां बनाई गई। कुछ हद तक कंट्रोल भी हुआ, पर जितना होना चाहिए वो नहीं हो पाया। जब डिटेल में आप इन्वायरमेंटल साइंस और स्टडीज की तरफ आप आगे बढ़ेंगे तो आप सारी इन चीजों को देखेंगे। फिलहाल marusthalikaran रोकने के कुछ सामान्य उपाय क्या-क्या हैं, अगर मैं जनरल मेजर्स की बात कर रही हूँ तो वनों की कटाई पर रोक लगाना होगा, मरुस्थलों में जलवायु के अनुरूप वृक्षारोपण करना होगा, मतलब फॉरेस्टेशन के प्रोसेस को आगे बढ़ाना होगा, चारागाहों का विकास जिससे पशु अन्यत्र न जाकर वहीं चारण करें। हमने एक जिस देखिए जितने भी कारण है ना, उस कारण को आप कंट्रोल करने चले तो अपने आप मेजर्स हो जाता है, यही तो होता है ना। तो जितने भी मैंने कॉजेस बताए थे Desertification को, उन्हीं को अगर हम रोक देंगे तो अपने आप वो मेजर्स हो जाएगा। तो ओवर ग्रेजिंग जो है वो भी एक कारण था, अतिचारण, तो उसको कंट्रोल करने की जरूरत है। जल का सीमित मात्रा में उपयोग तथा जल संरक्षण के परंपरागत साधनों का उपयोग, this is must and must कि हमें जो ट्रेडिशनल तरीके थे वाटर कंजर्वेशन के, हमें उस ओर फिर से मूव करने की जरूरत है और एनी हाउ वाटर कंजर्वेशन पे पूरा पूरा काम करने की जरूरत है। नमी संरक्षण तथा शुष्क कृषि के विकास को आगे, मतलब नमी संरक्षण करना और जो शुष्क कृषि आगे बढ़ती जा रही है उस पर कंट्रोल करना। विभिन्न तकनीकों का प्रयोग प्रयोग कर रेत के टीलों का स्थानांतरण रोकना, जो डेजर्ट एरिया में ऐसे रेत के टीले बन जाते हैं उन पे कंट्रोल करना, और बीज छिड़काव और न्यूनतम जुताई।
ये सारे तरीके हैं जिससे कि हम desertification के प्रोसेस को रोक सकते हैं। फिलहाल हमें ऐसे ही तो पढ़ना नहीं है, ये तो जनरल था। अब हमें पढ़ना है कि India और World में क्या-क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं desertification process को रोकने के लिए। तो फिलहाल मैं आगे चलूंगी कि what are the initiatives taken by Indian government और India to curb with desertification. तो भूमि संसाधन विभाग एवं जो भूमि संसाधन विभाग है, लैंड रिसोर्स डिपार्टमेंट है, और राष्ट्रीय वनीकरण एवं विकास बोर्ड के समन्वय से, दोनों के मेल जोल से देश में बंजर भूमि के विकास एवं marusthalikaran के विस्तार पर रोक लगाने के लिए अनेक कार्यक्रम की शुरुआत की गई। चलते हैं, देखते हैं कौन-कौन से कार्यक्रम की शुरुआत की गई। आपको आंसर लिखने में बहुत इजी होगा। पहला, कमांड एरिया डेवलपमेंट। सबसे बड़ा काम क्या किया गया? कमांड क्षेत्र विकास, कमांड एरिया डेवलपमेंट। ये क्या है? ये 1974 में सिंचाई क्षमता के उपयोग में सुधार और कुशल जल प्रबंधन के माध्यम से कृषि उत्पादन को अनुकूलित करने के लिए शुरू किया गया। मतलब कमांड एरिया डेवलपमेंट का कब हुआ है? 1974 में ये शुरू किया गया है। और इसमें क्या किया गया, जो इरिगेशन टेक्निक्स है, हमें हमारी इरिगेशन टेक्निक्स को स्ट्रांग बनाते हुए जो वाटर मैनेजमेंट का प्रोसेस है, वाटर मैनेजमेंट के प्रोसेस को स्ट्रांग करते हुए हमारे जो एग्रीकल्चरल सिस्टम है उसमें बहुत ज़्यादा सुधार लाने का प्रयास किया गया। जल संसाधन मंत्रालय संबंधित राज्य सरकारों के साथ कार्यक्रम के क्रियान्वयन का समन्वय करता है। ये काम कौन करता है? ये वाटर रिसोर्स जो मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज, जल संसाधन मंत्रालय, वो इस कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम्स को देखता है। किसके साथ मिलकर के? जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनके साथ मिलकर के। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट जो है वो है integrated watershed management programme. This is one of the important programme. एकीकृत वाटरशेड प्रबंधन कार्यक्रम, ये 1989 और 90 के बीच में लॉन्च किया गया, बिटवीन 1989 टू 90। इसका एम क्या था, इसका उद्देश्य क्या था कि ग्रामीण रोजगार के सृजन के साथ प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण एवं विकास करके पारिस्थितिकी संतुलन को बहाल करना। मतलब जो इकोलॉजिकल बैलेंस है उसको मेंटेन करना। इकोलॉजिकल बैलेंस कैसे मेन, मेंटेन हो पाएगा कि हम किस तरह से नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं उसको कंजर्व करते चले, है ना। इम्बैलेंस जो इकोलॉजिकल इम्बैलेंसेस क्यों हुआ, इकोलॉजिकल इम्बैलेंसेस क्या हुआ कि हम लोग ने नेचुरल रिसोर्सेज का बहुत एक्सप्लॉयटेशन करना शुरू कर दिया, जिस वजह से ना इकोलॉजिकल इम्बैलेंसेस क्रिएट हो गए। इस इकोलॉजिकल इम्बैलेंसेस को रिमूव करते हुए इकोलॉजिकल बैलेंस को लाने के लिए क्या करना होगा, we have to upgrade our natural resources, we have to conserve our natural resources, and it was named as Hariyali Guidelines. 2003 में इसे इंटीग्रेटेड वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम्स को हरियाली गाइडलाइंस नाम दिया गया। Remember it. It was subsumed under प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। ये किसके द्वारा चलाया जाता है? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना 2015-16 और 2019-20, और इसको नीति आयोग इंप्लीमेंट करता है। Okay, you got all the points. Third, third जो इनिशिएटिव लिया गया इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से वो है मरुस्थल विकास कार्यक्रम, डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम। ठीक है, इसे कब शुरू किया गया? इसे 1995 में सूखे के प्रतिकूल प्रभाव को कम करते हुए और पहचाने गए रेगिस्तानी क्षेत्रों के प्राकृतिक संसाधन आधार को पुनर्जीवंत करने के लिए शुरू किया गया। ए-, इसका एम क्या था कि minimise the adverse effect of drought, ठीक है, जो सूखे का, अ, प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है उसको कम करना, and rejuvenate the natural resources, जो मेरे प्राकृतिक संसाधन है, जो हमारे प्राकृतिक सदा-, संसाधन है उसको रिजुविनेट करना, ठीक है, उसको फिर से सुधार करना उसका। बेसिकली दिस, अ, ये, अ, जो हॉट डेजर्ट एरियाज हैं जैसे राजस्थान, गुजरात और हरियाणा, वहां पर ये लॉन्च किया गया। और जो कोल्ड डेजर्ट एरियाज हैं जैसे हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, वहां पर, तो hot desert areas and cold desert areas में ये इंप्लीमेंट किया गया। And this programme was implemented by rural development, ठीक है, रूरल डेवलपमेंट, अ, के तहत इसको लॉन्च किया गया था। And India became a signatory to UNCCD in 1994 and ratified in 1996। अभी मैं यूएनसीसीडी के बारे में आगे बताऊंगी। नेक्स्ट जो प्रोग्राम है वो है राष्ट्रीय वन रोपण कार्यक्रम, national afforestation programme. Okay, national afforestation programme जो है यह 2000 में, 2000 में, 2000 से निम्नीकृत वन भूमि के वनीकरण के लिए लागू किया जा रहा है। इसे पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जा रहा है। ठीक है, ये जो राष्ट्रीय वन रोपण कार्यक्रम है, नेशनल एफॉरेस्टेशन जो प्रोग्राम है, it was implemented by Ministry of Environment, Forest and Climate Change, and it was implemented in year 2000 for the afforestation of degraded forest land. मतलब जो ऐसे फॉरेस्ट लैंड जो, जो डिफॉरेस्टेशन के प्रोसेस से गुजर रहे हैं, मतलब जहां पर वनों की कटाई बहुत तेजी से हो रही है, वहां पर फिर से एफॉरेस्टेशन करना, मतलब दोबारा से वन, वना, अ, मतलब, अ, वनों का निर्माण करना, मतलब पौ-, पौधे लगा करके वन को आगे बढ़ाना, ये कार्यक्रम करने का प्रयास किया जा रहा है। नेक्स्ट जो प्रोग्राम है वो है marusthalikaran का मुकाबला करने के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम, national action programme to combat desertification. Okay, ये 2001 में बढ़ते मरुस्थलीकरण के मुद्दे को संबंधित करने और उचित कार्रवाई करने के लिए तैयार किया गया है। इसे पर्यावरण, वन और जलवायु मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जा रहा है। सेम है जैसे राष्ट्रीय वन रोपण कार्यक्रम को मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्टेशन और क्लाइमेट चेंज कर रहा था, इस कार्य इस कार्यक्रम को भी, इस प्रोग्राम को भी ministry of environment, forest and climate change कर रहा है। ठीक है, desertification को रोकने के लिए। नेक्स्ट जो प्रोग्राम है वो है आ, हरित भारत पर राष्ट्रीय mission, national mission on green India. यह जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना एन ए पी सी सी का एक हिस्सा है, मतलब national action plan on climate change. याद रखिएगा, N N A P C C, national action plan on climate change, ठीक है, उसका ये हिस्सा है। ये इसे 2014 में 10 साल की समय सीमा के साथ भारत के घटते वन आवरण की रक्षा, पुनर्स्थापना और बढ़ाने के उद्देश्य से अनुमोदित किया गया था। अगेन इसे पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है। ठीक है, समझ में आ गया कि it is approved in it was approved in 2014 with objectives of protecting, restoring and enhancing India's diminishing forest cover with a deadline of 10 years. कि जो भारत में बहुत तेजी से जो फॉरेस्ट कवर एरिया खत्म हो रहा है, जंगल हमारे कम होते जा रहे हैं, उसके प्रोटेक्ट के लिए, उसके रेस्टोरेशन के लिए और 10 साल की समय सीमा को लेकर के इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया। And it is also run by environment, forest and climate change ministry. Okay, next programme seventh, Bharat में मरुस्थलीकरण और भूमि क्षरण atlas, desertification and land degradation atlas of India, इस तरह का एक एटलस भी बनाया गया है। इसे इसरो द्वारा जारी किया गया है। यह मुख्यतः मरुस्थलीकरण एवं भूमि क्षरण की प्रक्रिया के अध्ययन हेतु कार्य करता है। मतलब हमें पता तो चले कि कहाँ डिफॉरेस्टेशन का प्रोसेस तेजी से हो रहा है, कहाँ पर नहीं हो रहा है। ये एटलस इसे इसरो मतलब सैटेलाइट के थ्रू, जो सैटेलाइट टेक्नोलॉजी उसके थ्रू इसरो इस मैप को अपडेट करता रहता है और हमें प्रोसेस पता चलते रहते हैं। ठीक है, यह मुख्यतः मरुस्थलीकरण एवं भूमि क्षरण की प्रक्रिया के अध्ययन हेतु कार्य करता है। आगे बढ़ते हैं। अब हम लोगों ने देखा कि उपयुक्त कार्यक्रम के अलावा देश में भू अवनति से निपटने के लिए, मतलब लैंड डिग्रेडेशन से निपटने के लिए कई अन्य योजनाएं आरंभ की गई, जैसे कौन-कौन से? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, मृदा स्वास्थ्य कार्ड स्कीम जिसको सॉइल हेल्थ कार्ड कहा जाता है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, फिर प्रति बूंद अधिक फसल, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, ये वाटर कंजर्वेशन से रिलेटेड है, ये सारे योजनाएं भी चलाई गई। इसके अलावा दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना, स्वच्छ भारत मिशन, चारा विकास योजना आदि माध्यम से भी marusthalikaran से संबंधित चिंताओं को दूर करने का प्रयास किया जा रहा है। आप इस नाम को देख के कहेंगे मैडम इसका marusthalikaran से क्या मतलब? बिल्कुल मतलब है ना, क्योंकि desertification जो है वो मल्टीपल प्रोसेस है, मतलब लैंड डिग्रेडेशन के कारण भी, क्लाइमेट चेंज के कारण भी, वाटर, वाटर लेवल के कम होने के कारण भी, wind erosion, soil erosion, soil का पोल्यूट होना, वाटर का पोल्यूट होना, सभी का कारण है desertification. मतलब सभी मिल करके desertification प्रोसेस को बढ़ाते हैं। तो ये सारे योजनाएं भी कहीं ना कहीं से उनसे संबंधित है। भारत का पर्यावरण मंत्रालय अंतर्राष्ट्रीय संघ के साथ मिलकर वन भूमि जीर्णोद्धार और बॉन चैलेंज पर फ्लैगशिप परियोजना का संचालन कर रहा है। और अब वर्ल्ड में जो प्रोग्राम्स लॉन्च हुए हैं उसमें भी India पार्टिसिपेट कर रहा है। जैसे एक बॉन चैलेंज है, बॉन चैलेंज वर्ल्ड में इनिशिएटिव लिया गया desertification प्रोसेस को रोकने के लिए, उसका भी भारत हिस्सा है। ठीक है, अब आगे हम पढ़ते हैं, ये बॉन चैलेंज आ गया हमारा। ये अब वन मैंने क्यों डाला, क्योंकि ये वर्ल्ड देखिए, ठीक है, जो वर्ल्ड लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे जो प्रोग्राम्स हो रहे हैं। अब मैं यहां से ये शुरू करने जा रही हूं। Okay, Bonn challenge, B O double N, Bonn challenge, ये क्या है? बॉन चैलेंज एक वैश्विक प्रयास है, जिसको मैंने बताया था, एक ग्लोबल इनिशिएटिव है, जिसका उद्देश्य विश्व में नर निर्विनीकृत एवं भूचरण में से वर्ष 2020 तक 150 मिलियन हेक्टेयर तथा वर्ष 2030 तक 350 मिलियन हेक्टेयर भूमि की पुनर्बहाली करना है। मतलब इसका क्या, इस चैलेंज को क्या लिया गया है कि जितने भी हमारे लैंड डिग्रेड कर गए हैं या वो लैंड जो desertification के प्रोसेस से गुजर रहे हैं, 2020 तक जो बीत चुका है, 2020 तक 150 मिलियन हेक्टेयर लैंड को फिर से दुरुस्त करना और वर्ष 2030 तक लगभग 350 मिलियन हेक्टेयर भूमि की पुनर्बहाली, मतलब इन भूमि को फिर से ठीक करना। आरंभ में भारत, जो कि स्वैच्छिक स्तर पर बॉन चैलेंज का हिस्सा था, वर्ष 2020 तक 13 मिलियन हेक्टेयर तथा वर्ष 2030 तक अतिरिक्त 8 मिलियन हेक्टेयर निर्वनीकृत व अवनति भूमि की पुनर्बहाली का लक्ष्य रखा है। अब ये तो पूरा वर्ल्ड का लक्ष्य है ना, अब India का क्या टारगेट है? India का टारगेट था कि 2020 तक 13 मिलियन हेक्टेयर लैंड को वो सही करे फिर से, और 2030 तक वो उसमें और 8 मिलियन हेक्टेयर जोड़ दे, ठीक है। परंतु अब आप देखिएगा कि 27 अगस्त 2019 को इसका वो किया गया, मतलब एक एनालिसिस किया गया, तो 27 अगस्त 2019 को केंद्रीय पर्यावरण वन जलवायु मंत-, परिवर्तन मंत्रालय ने घोषणा की कि भारत अगले 10 वर्षों में अवनति 50 लाख हेक्टेयर, 5 मिलियन हेक्टेयर भूमि को उर्वर बनाएगा, ठीक है। अर्थात लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी जिसको कहा जाता है, लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी LDN, ये वर्ड याद रखिएगा, कभी भी फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। LDN, लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी के तहत भारत द्वारा पहले से तय लक्ष्य से काफी कमी है। अब हमारा लक्ष्य तो बहुत ज्यादा था, 13 मिलियन हेक्टेयर था 2020 में, और 2019 तक हमने सिर्फ 5 मिलियन हेक्टेयर को ही दुरुस्त किया है। सोचिए, हम अपने लक्ष्य से काफी पीछे हैं। ओके, टू ब्रिंग, अर्थात लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी के तहत भारत द्वारा पहले से तय लक्ष्य में काफी कमी है, ये तो हम देख रहे हैं, है ना, इसलिए मैंने ये डाटा दिया। तो बॉर्न चैलेंज आपने समझ लिया। एक World में क्या इनिशिएटिव चलाया जा रहा है, गोल 15 of sustainable development goals, SDG, sustainable development goals 2030, ठीक है। लक्ष्य, सतत विकास लक्ष्य के लक्ष्य पंद्रह, लक्ष्य पंद्रह ऐसे करके है। यह घोषणा करता है कि हम ग्रह को क्षरण से बचाने हेतु प्रतिबंधित हैं, जिस हेतु हमें सतत विकास की प्रक्रिया को आत्मसात कर सतत उपभोग एवं सतत उत्पादन को अपनाना होगा। सतत आप जानते हैं सस्टेनेबल, तो ये क्या डिक्लेयर्स करता है, it declares that we are determined to protect the planet from degradation. मतलब हम अपने प्लैनेट को जो डिग्रेडेड, डिग्रेड हो रहा है लैंड, उससे बचाने की कोशिश करेंगे, और सस्टेनेबल कंजम्पशंस के थ्रू और सस्टेनेबल प्रोडक्शन के थ्रू। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट जब मैं आगे पढ़ाऊंगी तो आपको कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा। बस सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब इतना चलिए कि अपनी ज़रूरतों को ध्या-, थोड़ा सा सीमित करते हुए भविष्य में जो पीढ़ी आने वाली है उसकी ज़रूरतों का भी ध्यान रखें। बीच में हमने क्या किया ना, सिर्फ अपने ही, अपने ही, अपने ही ग्रोथ के लिए सारे चीज़ों का इस्तेमाल धड़ल्ले से किया, सोचा नहीं कि आगे जो पीढ़ी आएगी उस बेचारों का क्या होगा। तो अब कॉन्सेप्ट आ गया हर चीज़ों में sustainable development, sustainable consumption, sustainable production. Okay, next जो इनिशिएटिव लिया गया है वो लिया गया है marusthalikaran का मुकाबला करने के लिए संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, United Nation Convention to Combat Desertification. ये, यही मैं आगे बोली थी यूएनसीसीडी के बारे में मैं बताऊंगी। यूएनसीसीडी यह 1994 में स्थापित किया गया था, जो कि स्थायी भूमि प्रबंधन से जोड़ने वाला एकमात्र कानूनी रूप से बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। ये एक तरह का इंटरनेशनल जो है वो एग्रीमेंट है लोगों के बीच में, देशों के बीच में ये यूएनसीसीडी का एग्रीमेंट होता है और इसके जो मीटिंग्स होते हैं उसको हम कॉप कहते हैं। अब मैं आपको यहाँ इसके बारे में, यूएनसीसीडी के बारे में पूरा डिटेल में बता रही हूँ कि वर्ष 1992 में रियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन में जिन तीन कन्वेंशन पर गंभीरता पूर्वक पूर्वक लागू करने पर विचार किया गया था, उनमें मरुस्थलीकरण पर नियंत्रण वाला अभिसमय यूएनसीसीडी था। ठीक है, यूएनसीसीडी की कब बात हुई? इसकी शुरुआत 1992 में जो रियो में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, अर्थ समिट रियो में, आप जानते हैं, वहां पर तीन कन्वेंशन पे बात हुई थी। दो, एक कन्वेंशन था बायोडायवर्सिटी से रिलेटेड, दूसरा कन्वेंशन था क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड और तीसरा कन्वेंशन था desertification से रिलेटेड। यूएनसीसीडी वस्तुतः एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय वैधानिक रूप से बाध्य समझौता है जो पर्यावरण एवं विकास को सतत भू प्रबंधन से जोड़ता है। ध्यान से सुनिएगा, यह कन्वेंशन विशेष रूप से शुष्क, अर्ध शुष्क तथा शुष्क उपनम क्षेत्रों, जिसे शुष्क भूमि भी कहते हैं, जहां पृथ्वी पर मौजूद सर्वाधिक संकटापन्न पारिस्थितिकी व लोगों में से कुछ मौजूद है, की समस्याओं को संबोधित करता है। मतलब यूएनसीसीडी बेसिकली कहाँ पर काम करता है? जो शुष्क, अर्ध शुष्क, नम क्षेत्र हैं, मतलब अर्ध नम हो चुके हैं, उन क्षेत्रों पे ये काम करने का बात करता है। यदि यूएनसीसीडी के इतिहास को देखें तो सर्वप्रथम 1977 में मरुस्थलीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, ठीक है, मरुस्थलीकरण की समस्या से निपटने के लिए कार्रवाई योजना, plan of action to combat desertification को स्वीकार किया गया। सबसे पहले 1977 में स्वीकार किया गया और तत्पश्चात 1992 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने प्रस्ताव संख्या सैतालीस ऑब्लिक वन एटी एट को स्वीकार किया और 17 जून 1994 को पेरिस में मरुस्थलीकरण से लड़ने हेतु अंतर्राष्ट्रीय अभ्यसेना के सदस्य, अ, सदस्य देशों ने इसे स्वीकार किया है। ये यूएनसीसीडी के बारे में है। 50 देशों द्वारा अनुमोदन के 90 दिन पश्चात यह कन्वेंशन, याद रखिएगा, 26 दिसंबर 1996 को लागू हो गया। जहां तक भारत का संबंध है तो इसने 14 अक्टूबर 1994 को इस कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किया तथा 17 दिसंबर 1996 को इसका अनुमोदन कर दिया गया। भारत का पर्यावरण वन, वन एवं जलवायु मंत्रालय इस कन्वेंशन का नोडल मंत्रालय है। इस कन्वेंशन के फिलहाल 197 पक्षकार हैं। 2019 तक के डेटा के अनुसार 197 देश इससे जुड़ चुके हैं, जो शुष्क भूमि में रहने वाले लोगों के रहन सहन में सुधार, भूमि एवं मृदा उत्पादकता के रखरखाव व पुनः प्राप्ति तथा सूखा के प्रभाव का शमन करने के लिए मिलकर काम करते हैं। अब यूएनसीसीडी के जो सदस्य हैं वो बेसिकली किस पे काम करते हैं कि शुष्क भूमि में जो लोग रह रहे हैं उनका कैसे सुधार हो सके, क्योंकि वहाँ पर पानी की बहुत कमी हो गई है, वहाँ पर जो मिट्टी है वो पूरी तरह से पॉल्यूट हो चुकी है और उनका मेनली और काम है कि किस तरह से हम सूखा को कम करते चले। इसका जो पहला सम्मेलन हुआ था कोप, हमने पहले बताया था कि कॉप नाम से इसके सम्मेलन को जानते हैं, COP, ये 1997 में पहला सम्मेलन रोम में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है जो इनिशिएटिव वर्ल्ड में लिया जा रहा है, यूएनसीसीडी के बारे में मैंने डिटेल में बात की, the great green wall initiative, great green wall initiative, इसकी शुरुआत अफ्रीकी संघ ने 2007 में की थी। इस पहल का उद्देश्य अफ्रीका के डिग्रेडेड लैंडस्केप की पुनर्बहाली तथा विश्व का निर्धनतम साहेल क्षेत्र में रहने वाले करोड़ों लोगों के जीवन में बदलाव लाना। आप जानते हैं कि जो अफ्रीका का पोर्शन है, कुछ पोर्शन वहाँ पर बहुत ज़्यादा डेजर्ट है, साहेल क्षेत्र जिसको कहते हैं, वहाँ पर इतना ज़्यादा desertification का प्रोसेस बढ़ा कि वहाँ के लोगों को सर्वाइव करने में बहुत दिक्कतें आई। तो उनके जीवन में बदलाव लाने के लिए ये the great green wall initiative की शुरुआत की गई, ठीक है। एक बार इसका निर्माण हो जाने पे यह पृथ्वी पर सबसे बड़ा सजीव संरचना होगी, लगभग 8000 किलोमीटर लंबा प्राकृतिक आश्चर्य। इस पहल का फिलहाल विश्व के 20 देशों में क्रियान्वयन किया जा रहा है। ये इस तरह का एक ग्रेट ग्रीन वॉल बनाया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी, जिसको एलडीएन मैंने अभी बताया था कि विश्व के 120 देश ने एलडीएन टारगेट के प्रति अपनी प्रतिबद्धता व्यक्त की है। अब ये क्या है? ये एकदम करंट का हिस्सा है जो कोप यूएनसीसीडी की जो बैठक होती है, जिस बैठक को हम कोप कहते हैं, 1997 में रोम में जिसका पहला बैठक हुआ। इस बार COP 14 का बैठक 2019 में दिल्ली में हुआ था, ठीक है, वही मैं बता रही हूँ। COP 14 एवं दिल्ली घोषणा पत्र, marusthalikaran पर रोक से संबंधित राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र अभिसमय, जिसको कहा जाता है United Nation Convention to Combat Desertification के पक्षकार का चौदहवां सम्मेलन फोर्टीन, थोड़ा जीएस के भी दृष्टि से है, इन्वायरमेंट के पेपर से रिलेटेड, को 14 सितंबर 2019 को कहां पर? ग्रेटर नोएडा में संपन्न हुआ था। यह सम्मेलन 13 सितंबर तक चला, मतलब आप देख लीजिए 2019 2 दिसंबर से शुरू हुआ और तेरह सॉरी दो सितंबर से शुरू हुआ और 13 सितंबर तक चला। इस सम्मेलन के साथ ही अगले दो वर्ष तक भारत इस अभिसमय के पक्षकारों का अध्यक्ष भी रहेगा। जहां पर मीटिंग होती थी होती है उसके दो साल तक वही वहां का अध्यक्षता करता है इस यूएनसीसीडी का, इसलिए भारत दो साल दो साल तक अध्यक्षता किया। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य marusthalikaran व भू अवनति को रोकना तथा शुष्क भूमि का बेहतर प्रबंधन। और आप जानते हैं कि यूएनसीसीडी का मुख्य लक्ष्य क्या है कि किस तरह से Desertification प्रोसेस को रोकना और लैंड डिग्रेडेशन को आ, रोकना, ये दोनों है। यूएनसीसीडी के पक्षकारों की चौदहवीं बैठक की समाप्ति पर तेरह सितंबर को दिल्ली घोषणा पत्र जारी किया गया। इस घोषणा पत्र में कई महत्वपूर्ण परामर्शों एवं रणनीतियों को शामिल किया गया। इसमें यह माना गया कि जलवायु परिवर्तन एवं जैव विविधता हानि का सबसे सस्ता समाधान जमीन की पुनर्स्थापना है। मतलब किस तरह से लैंड डिग्रेडेशन की वजह से, डी Desertification की वजह से जो हमारी भूमि खत्म हो गई है उसको हम कैसे पुनर्बहाली करें, तो कैसे हम रिजुविनेट करें, तो उसका बेस्ट है तरीका लैंड रेस्टोरेशन का, मतलब हम जमीन की फिर से पुनर्स्थापना कर करें, मतलब फिर से पौधे लगाएं, फिर से उस पर वनीकरण की प्रक्रिया को आगे बढ़ाएं। यह भी कि जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों के परिप्रेक्ष्य में सूखा से निपटने की तैयारी एवं उसका प्रत्युत्तर अति जरूरी है। इस घोषणा पत्र में लोग पहले पीपल फर्स्ट की रणनीति अपनाने का भी आह्वान किया गया, जिसमें लैंगिक संतुलन सुनिश्चित करना, युवाओं को संलग्न करना और भूमि अधिकारों को सुरक्षित करना शामिल है। आपने दिल्ली घोषणा पत्र को भी पूरी तरह से देख लिया, COP 14 को भी समझ लिया और Desertification पे इतना एनफ था, इससे ज़्यादा एग्जाम्स में नहीं पूछे जाएंगे। तो इस पार्ट के साथ साथ आपका Desertification का टॉपिक पूरी तरह से कंप्लीट हुआ। होप आपको समझ में आया होगा। कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ मैसेज ज़रूर करिएगा, मैं समझ जाऊंगी। और स्टे कनेक्टेड और मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। Bye bye, take care.